बॉलीवुड एक्ट्रस एजुकेशन ये बाते फैंस हमेशा जानने के लिए ये बेताब रहते हैं आज हम आपको इन फिल्म अभिनेत्रियों की पढ़ाई लिखाई के बारे में बताने वाले हैं जुही चावला 13 नवंबर 1967 को हर्याना के अंबाला में जन्मी जुही चावला ने अपने फिल्मी करिय की शुरुवात 1986 की फिल्म सल्तनत से की थी हाला कि उन्हें एक नई पहचान 1988 में आमिर खान के साथ फिल्म कयामत से कयामत तक से मिली वो हमेशा अपनी पढ़ाई को लेकर गंभीर रही हैं और उन्होंने फोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से शिक्षा प्राप्त की और मुंबई के सिडेनहम कॉलिज से एचार में सनातक की उपाधी प्राप्त की करीना कपूर खान 21 सितंबर 1980 को कपूर परिवार में जन्मी करीना कपूर खान आज बॉलिवोर्ट की सबसे सफल अभिनेत्रियों में से एक हैं शरनार्थी के रूप में अपने फिल्मी करिय की शुरुआत करने वाली अभिनेत्री ने मुंबई के जमनाबाई नर्सरी स्कूल और देहरादून के वेल्म गर्स स्कूल से पढ़ाई की है उन्होंने उच्च शिक्षा के लिए मीठी बाई कॉलेज मुंबई को चुना लिकिन अपने फिल्मी करिय के कारण कॉलेज की ड्रॉप आउट छात्रा बनी रही रानी मुखर जी 21 मार्च 1978 को जन्मी रानी मुखर जी एक सफल फिल्म अभिनेत्री है रानी ने अपने फिल्मी करिय की शुरुआत 1997 में आई फिल्म राजा की आएगी बारात से की थी उन्होंने ब्लैक, हिचकी और मर्दानी फिल्मों में अपनी काबिलियत साबित की है उन्होंने मुनेक जी कूपर हाइ स्कूल, जुहू, मुंबई में शिक्षा प्राप्त की और मीठी बाई कॉलेज, मुंबई सिसना तक की पढ़ाई पूरी की एश्वर्या राय विश्व सुंदरी का खिताब जीतने वाली एश्वर्या राय बच्चन का जन्न 1 नवंबर 1973 को एक बंगाली परिवार में हुआ था बॉलिवुड में फिल्म और प्यार हो गया से अपने फिल्मी कर्या की शुरुआत करने वाली इस अभिनेत्री की शिक्षा आर्य विद्या मंदिर में हुई थी मुंबई, फिर उन्होंने डीजी रुपारल कॉलेज, मुंबई से उच्च शिक्षा प्राप्त की हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि एश्वर्या ने अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी नहीं की, वो ड्रॉप आउट थी